Hey guys, welcome back to Anushka hairstyle. Friends, wedding में जाना हो या फिर कहीं बाहर, डोनट बन एक बहुत ही अच्छा और यूज़फुल टूल है जो इजीली अवेलेबल है। आपको लोकल मार्केट में भी ये मिल जाता है और अगर आप चाहें तो इसे आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकती हैं। तो डोनट डोनट बन की मदद से हम बहुत सारे अच्छे अच्छे से हेयर बन बना सकते हैं। तो बस ऐसा ही एक simple but stylish hair bun हम आज देखेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हमने आप देख रहे हैं कि मिड राइज पर पॉनीटेल बनाई है। पॉनीटेल बनाने के लिए आप चाहें तो कोई अच्छा हेयर सीरम यूज़ करें और उसे आप यहाँ पर यहाँ नीचे के जो बाल है उस पर अप्लाई कर दें। ओके, उसकी पॉनीटेल बना ली है। अब हम लेंगे डोनट बन। तो यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ का डोनट बन लिया है और इसे बालों में इस तरीके से इंसर्ट करेंगे। इजीली इंसर्ट कर दिया। दो तीन यू पिन की मदद, यू पिन या जूड़ा पिन, आप जो कुछ भी कहते हो इसे, तो इसकी मदद से हमें अच्छे से इसे सिक्योर कर देना है इसे। तो यहाँ पर हमने दो यू पिन लगाई, एक और यू पिन इस साइड लगाएंगे ताकि हमारा जो बन है बहुत अच्छे से फिक्स हो जाए। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से फिक्स हो गया है, बिल्कुल भी लूज़ नहीं है। अब क्या करना है, यहाँ पर जो हमारे बाल है उसको दो सेक्शन में डिवाइड करना है, कुछ इस तरीके से। दो सेक्शन में हमने बालों को डिवाइड कर लिए। डिवाइड करने के बाद ये जो ऊपर के बाल है उसे इस साइड ले जाएंगे और नीचे इस तरीके से करते हुए पूरे डोनट बन के ऊपर हमें बालों को फैला लेना है। ओके, तो इस तरीके से फैला के फिर लेनी है एक रबर बैंड जो अच्छे से मजबूत हो, ज़्यादा लूज़ ना हो, उस टाइप की रबर बैंड हमें लेनी है और डोनट बन के ऊपर इस तरीके से हमें इसे लगा देना है। तो ये तो हुआ सिंपल स्टेप जो हम कोई भी डोनट बन में, डोनट बन से जुड़ा बनाने के वक्त हम ये स्टेप फॉलो ही करते हैं। लेकिन नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, यहाँ पर जो ये बाल हैं उसे थोड़ा बाहर की ओर हमें खींच कर बन को मैसे लुक देना है। इस तरीके से थोड़ा सा बाहर की ओर खींचें और मैसे लुक दें। इससे आपका बन बहुत ही स्टाइलिश लगेगा और दिखने में भी डिफरेंट लगेगा। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इस तरीके से खिंचाव किया है। अगर आप चाहें तो इसे फिक्स करने के लिए हेयर स्प्रे का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप जितना ज़्यादा खिंचाव देना चाहें उतना ज़्यादा खिंचाव दें और ऊपर हेयर स्प्रे भी कर सकते हैं ताकि ये जो लाइंस हैं वो बहुत अच्छे से सिक्योर हो जाएं और आपका बन भी बहुत ब्यूटीफुल लगे। तो आपने देखा कि जो हमने सिंपल बन बनाया था उससे ये वाला जो बन है वो बहुत ही बढ़िया लग रहा है। अब क्या करें, ये जो नीचे के हेयर्स हमें बाहर बचे हैं उसे मैनेज करने के लिए अच्छे से कॉम्ब करें और उसके बाद थोड़े थोड़े से हेयर्स दोनों साइड से लेते जाएं। यहाँ से हमने इतने हेयर्स लिए और बन के ऊपर इस तरीके से हमने लपेट लिया और सिक्योर कर लिया पिन की मदद से। फिर इस साइड से लेना है बालों को, सेम प्रोसेस रिपीट करनी है हमें। वो फ्रेंड्स, अगर आपके हेयर्स लॉन्ग हैं या फिर मीडियम हेयर है, डोनट बन एक बहुत ही अच्छा टूल है और बहुत अच्छा ऑप्शन है कोई भी वेडिंग hairstyle बनाने के लिए या फिर कहीं आउट गोइंग भी जाना हो तो भी आप सिंपल बन डोनट बन की मदद से बना सकती हैं। तो इस तरीके से सारे बालों को इस बन के ऊपर कवर कर लीजिए। तो आपने देखा बहुत अच्छे से हमने कवर कर लिए हैं बालों को और थोड़ा और इस तरीके से खिंचाव देंगे और मैसी लुक देंगे बन को और हमारा बन बनकर रेडी हो चुका है। देखिए बिल्कुल भी लूज़ नहीं है, बहुत ही कंफर्टेबल है, गर्मी भी नहीं लगेगी इससे और दिखने में भी बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। आप कुर्ती गाउन पहने या फिर साड़ी, ये hairstyle आप पर बहुत ही सूट करेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया है तो शेयर करना ना भूलें। Thank you.